हेलो दोस्तों मेरे नाम पर साहिल कंताव आप देख रहे हैं इंट्रेलेक्शल इंडीज और आज हम लॉस लीडर्शिप के बारे में बात करेंगे बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है मुझे बहुत जाना पसंद है आपको वीडियो देखने के पसंद आये ना आये जरू मुझे सब्सक्राइब इंटेलेक्शल इंडीज एंप्रेस्ट बैल आइकन और नेवर मिस अनी अप्डेट देखिए हर साल एक टाइम ऐसा आता है जब प्याज के रेट बहुत बढ़ जाते हैं 100 रूपे 120 रूपे 80 रूपे पर बिग बजार उसको 20 रूपे में बेच रहोता है 15 इसको ना हम फरवरी में खरीट लेते हैं उसको बेचेगे अधा खुछ नहीं होता एकदम बढ़ते है और एकदम वो रेट कम कर देते और आपको मीडिया में दिखाने लग जाते हैं देखो हम आपको 20 रूपे में प्यास दे रहे हैं तो क्या यह स्ट्रेटी है क्या करना जा रहे हैं कभी भी आप किसी वी दुकान के अंदर जाओगे बड़ी दुकान के अंदर यह लाला शाप दुकान के बारे में बात नहीं कर रहा है जो बड़ी बिग बजार इस साइब कि वॉलमार्ट टाइप जी जगा है वो क्या करते हैं वो आपको कुछ प्रोड़क्ट loss में वेजते हैं loss में वेजते हैं उनको मान के चलते हैं एक product 100 रुपे का पड़ता है वो आपको 90 रुपे में वेज देते हैं जिस time प्याज के rate 100 रुपे 80 रुपे होते हैं वो बलक में भी ले लेगा 60 रुपे का 50 रुपे पड़ेगा पर वो आपको 20 रुपे में बेच रहे हैं क्योंकि उनको पता है अगर आप प्याज लेने के लिए आओगे और साथ के साथ नोंने cap लगा रखे आप कभी भी ध्यान देना वो आपको cap लगा के बेचते हैं कि आप सिर्फ 2 kg ले सकते हैं तो आपने 2 kg प्याज लेने के लिए आप इतनी दूस पैशली तो आओगे हैं अब आप 2 kg प्याज लोगे साथ में 3-4-5 चीज़े तो ले ही लोगे वहाँ पर वो आपसे profit ले लेगे साथ के साथ वो अपनी leadership बनाने के लिए अपने आपको loss में लेके जाते हैं अब मैं क्या बोल रहा हूँ detail में समस्ते हैं इसको आपने देखा कि जब भाई 80 रुपे का प्यास था बिग बजार उसको 20 रुपेम बेच रहता कितना सही है मतलब कितना कम profit के अंदर काम करता है मैं जब Pepsi की बोतल लेने के लिए जाता हूँ वो 80 रुपे की होती है वो 70 रुपे की उसको दे रहते हैं मुझे 10 रुपे का डिसकाउंट पर मेरी दुकान बला तो आस-पास कोई नहीं देता बाई बिग बजार सही है बिग बजार अच्छा है बहुत चाई डिसकाउंट देता है यहीं पर उनकी गेम आती है वो competitive pricing तो रखते ही है साथ के साथ वो क्या करते है वो आपका दिल जीत लेते हैं अब वो एक बार आपके साथ loss के चकर में वो आपका दिल जीत लेते हैं अब आप उसके बंद के customer रह जाते हैं Amazon, Paytm, जितने ही भी हमारे आपको बेचना है तो मैं तो एक लाग पीस ले लू, मेरी मर जी क्योंकि उनको पता है कि हम इस पर loss ले रहे हैं आज ये बंदा मुझसे सौरबेगी आइटम लेगा उसको पता लगेगा Amazon पे सस्ता मिलता है वो मुझसे ही लेगा इसी चकर में frauds होते हैं कई बुक्स वाले करते हैं, मेरी जान पर जान पे कई लोग करते हैं इसा वो क्या करते हैं, Amazon पे बुक्स बेचते हैं, अब बुक्स बेचते हैं वो Amazon को सौरबे की बुक देते हैं और Amazon उसको पचास रुपे की बेच देता है कर विकर ओफर के अंदर तो यह क्या करते है यह अपनी बुक खुद भी करीद देते है सीथा सीथा इंको पचास उर्वेगा प्रॉफिट हो जाता है फिर यह वही बुक बेज देते है समझ रहो ना मैं क्या कहने की कुछ कर रहा हूँ तो इंके बाद मुल्टिबल आइडीज होती है बहुत सारा कुछ गेम खिलते हैं बहुत बड़ा गेम होता है तो इस चाइब के फ्रॉड यह वी बैठे है लॉस लिडर्शिप को लूटने के लिए हमारे देश के अंदर है तो अब कई लोग ओफेंड हो जाते हैं ताकि वो लीडर्शिप ले पाए यही रीजन है सारी e-commerce loss के अंदर है अब इस concept को आप अपने business के अंदर किस तरीके से apply कर सकते हैं वो आप खुद सोचिए अगर आपको कुछ strategy or advice चीए तो आपने को mail कर सकते हैं बाकी अगर मान की चलिए आप 10 products बेशते हो 10 के 10 आपस में related products है तो भाई एक product के उपर loss ले लो अब वो बन्दा आपस एक product loss का लेगा जैसे कि हम chemical के अंदर करते हैं बहुत सारे ऐसे product हम no profit no loss के अंदर बेश देते हैं एक उर्पया नहीं बचाते हैं हम सीधा सीधा बीज देते हैं क्यों क्यों हमको पता है हमको इस company में enter करना है हमको इससे अच्छे relationship बनाने है आज ही हमसे एक product लेगा कल हमसे दो लेगा उसके बाद तीन लेगा उसके बाद पांच लेगा तो ठीक है दोस्तों इसके साथ ये वीडियो पत्म होती है आचा काता हूँ को अच्छे लगी हूँ कोई दिक्कर देजी कमेंट में पूछ लेना लाइक शेर कर देना कमेंट में मुझे ज़रूर बताना आप अपने business के साथ loss leadership किस तरीके से करेंगे MBA वाले अगर इसको लिखना चाहते हो तो भाई ज़्यादा बड़ा concept नहीं है ज़्यादा बड़ा concept क्या लिखोगे उसके अंदर कहीं पर introduce कर सकते हो अगर आपको presentation देनी है कोई marketing concept के उपर तो आप loss leadership को उठाओ flip card उठाओ और किराने वाला उठाओ और एक big wizard उठाओ तीन अलग अलग चीज़ों को उठागे एक presentation मना तो चलिए बाय गुड़नाइट शबा कहरे खुदा आफिस गुड़ मॉर्निंग गुड़ाफन जब यह वीडियो को देख रहे हैं